आज फिर हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आए हैं और ये आज हिंदू के फ्रंट टेट में ये टॉपिक आपता है मामला है कि हमारे जो Chief Justice of India है जस्टिस चंद्रचुट साहब इन्होंने कहा है कि हम जो गौर्णमेंट के द्वारा बिल्स को पास किया गया है विवादित विधेयकों को जो की दिखते हैं साधारण विधेयक या विट्य विधेयक और उनको पास कर दिया गया धन मिधेयक के र करेंगे और सेवेन मेंबर कॉंटिस बनाये जाएगा इसमें तीन ऐसे विधेयक हैं जो की दिखते हैं आपके और पास किया गया है और उसी पर आपके जस्तिस रंजन गो गई जो चीफ जश्टिस अफ इंडिया थे तो था नाइंकीन मुने कहा था कि हम सेवेन मेंबर कॉं पीमेल एक प्रिवेंशन ऑफ मंपनी लॉनिंग च हो मनी को भीकिर पर किया दिया तो त्व यह को फैनेंस में नौन से जिसम structured में आपके कुछ पिपीजन से उनको पास लिए गए अब आपको एबात मालुम होगा कि अगर किसी वील को अधने बिल की जगह मनि बिल की रूप में पास कर दिया जाता हैरों और चौन ृप क्लिख कर सकता है संसोधन के लिए केवल निवेदन कर सकता है संसोधन नहीं कर सकता 14 दिनों के बाद वो विहयक वापस लोगसभा में पहुच जाएगा अगर वो फारित नहीं करता तो अन्यता वो सहमती देता है तो राजपती के पास पहुच जाएगा अगर वो संसो धन्स के लिए वे बैश्06 करता है तो वापस लोगसभा में ऐएगा और लोगसभा उस संसो धन्स के सविकार कर सकती है या हास सविकार कर सकती है इसका मतलब राजसभा की मॐंता धन विधेयाक में सुनने है एक तरह से और अगर कोई विधेयत आपके money bill के रूप में पास किया जा रहा है, क्योंकि ruling party की majority होती है लोक सभा में, कभी सरकार चलती है, तो किसी भी तरह की कोई bill, जो ordinary bill है या money bill है, उसको पास करने के लिए simple majority आपका चाहिए होता है, गौर्मेंट बड़े इजली ऐसे bills को पास कर दे है, तो वो जो पाल्यामेंट की रोल है, specifically जो राजिसभा की रोल है, उसको बाइपास कर देती है, अब आपको यह जानना है कि किस केस में यह मामला आपका आया, तो एक केस है, रोजर मैथ्यू वर्से साउथ इंडियन बैंक लिंकेट, रोजर मैथ्यू वर्से साउथ इंडिया रंजन गोगई ने कहा था कि इस मामले में हम एक कॉंस्टूशनल बेंच क्रेट करेंगे और सेवन मेंबर कॉंस्टूशनल बेंच का जो भूमिका होगा, वो यह होगा कि अनलाइज करेगा जिन बिल्स को मणी बिल के रूप में इंटर्यूज कर रहा है, क्या वो सब्सक्राइब करेंगा, तो बिल्स कई प्रकार के आपको विदेयक देखने को मिलेंगे, एक मिलेगा, उन एक मिलेगा आपका औरन डिन गी बिल जो आइक osu 2007 में देया गया है, एक है आपका money bill जिसका पैसी तरीका 109 में देया गया है, डिन दीया गया 110 में, एक होता है ए और ये आटिकल फुटीन में आपका मेंस़ं किया गया इसको फूर और अग्रिकल फॉर्फॉज अपनी बिली मान सकते हैं फिर एक आपका बिल होता है नहीं हुआ बिल जो आटिकल 117 वन में बताया गिया है और आटिकल 117 री में बताया यह पाइनेंस बिल वन टाइप है यह पाइनेंस बिल टू टाइप है और फिर एक और बिल होता है जिसको आप कहते हैं constitutional amendment बिल जो आर्टिकल 368 में बताया गया है अब हर बिल की अपनी थूबियां है आर बिल के अपने तरीके हैं पैसे होने के और किसी बिल में simple majority चाहिए किसी बिल में special majority चाहिए किसी बिल में joint sitting नहीं हो सकता किसी में joint sitting हो सकता है एक जैसे अगर आप बात करिएगा तो Conscious Amendment Bill में Joint Sitting नहीं हो सकता, इसको Pass करने के लिए आपको Special Majority की जिरुवत पढ़ती है Finance Bill 1 Type, 2 Type दोनों में Joint Sitting हो सकता है और Pass करने के लिए इसको Simple Majority चाहिए होती है Money Bill को Pass करने के लिए आपको Simple Majority चाहिए होती है, Joint Sitting नहीं हो सकता Ordinary Bill को Pass करने के लिए Simple Majority चाहिए होती है और आपके Joint Sitting हो सकता है इसमें राजसभा की भूमिका नहीं होती है, नगाने होती है 14 दिनों तक ये केवल Bill को अपने पास रच सकता है बाती हर cases में राजसभा की भूमिका होती है चाहिए Finance Bill 1 हो, चाहिए Finance Bill 2 तू टाइप आपका हो और Simple Bill में आपके Ordinary Bill में तो Joint Sitting होगी Constitutional Amendment Bill में कोई Joint Sitting नहीं हो सकता है, दोनों बिल्स को Separately जो Constitutional Amendment Bill है, इसको दोनों हाउसेज में Separately Special Majority से पास करना पड़ेगा तो Government अगर किसी Bill को Money Bill के रूप में पास करता है, तो ये बात आपको देहने को मिलेगा कि राजसभा का जो रूल है, वो मिनिमम हो जाता है, तो जो राजसभा जो तन्स्ट्रक्टिब अपोजिशन का काम करता है, गॉर्मेंट की accountability क्रियेट करता है, तो कि maximum time गॉर्मेंट का लोगसभा में बहुमत होता है, राजसभा में बहुमत नहीं होता, इस वजए से गॉर्मेंट की actual accountability राजसभा में जादे ensure होती है, as compared to लोगसभा, तो लोगसभा में तो उसके पास majority है ही, तभी सरकार आपकी चल रही है, अब यहाँ पे जो बातें आपको देखना है, यह कह रहे हैं कि हम आपके बैंस बनाएंगे, एक point आप यहाँ पे note कर सकते हैं, मेंस में कोई money bill के relation में कोर्चन आता है, तो आप इस case क लिख सकते हैं, Roger Matthew v. South Indian Bank Limited, in which the then Chief Justice of India, Justice Ranjan गो गई, wanted to create a seven judgments to examine the government's formation of a money bill, और government decision of a money bill, कि कि इसको money bill बनाया जाएगा, अब यह तो बात आपको मालूम होगा, कि money bill का ultimate decision, speaker लेता है, और speaker का decision final होता है, लेकिन most of the time speaker हमारे देश में ruling party का होता है, और आप देखेगा, कि यह decision आपके, कहीं न कहीं, government के influence में ही होता है, अब यहाँ पे जो देखेगा, कुछ bills जो पास किये गए हैं, जब money bill, उसमें आधार का act है, finance act है, amendment to prevention of money launding act है, अब इस act में क्या हुआ, इस act में अगर आप देखेगा, power देने की, उसको सही बताया, Supreme Court को बस यह है, कि क्या इसको money bill के पास किया जा सकता, इसका examination बाकी है, दूसरा आपका, एक और finance act है, 2017 में, जिसमें 19, जो judicial tribunals होते थे, जो administrative tribunals के लाबा और जो हमारे देश में tribunals होते हैं, जैसे national green tribunals हो गया, income tax tribunals हो गया, इसमें central administrative criminal भी है, इसमें जो appointments होते हैं, इन appointment में काफी जादे central government को role दे दिया लिया, एक तरह से गर आप देखिएगा, कि यह institutions largely बोला जा रहा है, कि executive control में आपके काम करना शुरू कर दिया, फर्ड जो आप देख सकते हैं, वो आपका जो आधार विधेर का इसको money bill की रूप में पास किया लिया, हाला कि Supreme Court में इस case में इस verdict को ठीक बताया, कि आधार को आप money bill की रूप में पास कर सकते हैं, और इसमें आप देखेगा कि जो descending judgment था, जो judgment पास हुआ था, 5 judgments था, 4 is to 1 आपकी judgment आया था, उसमें जो विरोध करने वाले justice थें, वो justice चंद्रचुट थें, उस समय आपके नयाएधीस थें, इस समय ये भारत के मुक्ते नयाएधीस हैं, Chief Justice of India है, और उस समय उन्होंने इसका विरोध किया था है, इन्होंने कहा था, कि जब seven judge bench का नियर्णे आ जाएगा, फिर आप इस मामले में नियर्णे लीजिएगा, जब तक आप ऐसा को decision मत लीजिए, लेकिन उस पे कोई आपका जो justice उस समय चें, इन्होंने कहा कि नहीं ठीक है, आपका हम मानते हैं कि power है, आपके speaker के पास कि किसी बिल्को money bill की रूट में certify कर सकता है, अब जो examination होगा, उसमें यह होगा कि क्या speaker किसी बिल्को money bill certify कर सकता है, फोड़ा सा एक बात आपको और जानना है कि money bill में क्या-क्या provisions होते है, तो money bill के provisions अगर आप देखिएगा, तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो पहले general understanding देख लेए, फिर एक बार इसको देख लीजेगा, money bill में अगर किसी भी करका कोई text को लगाया जा रहा है, text को impose किया जा रहा है, text को बढ़ाया जा रहा है, text को घटाया जा रहा है, text के slab में परिवर्टन किया जा रहा है, text को हटाया जा रहा है, रिवोक किया जा रहा है, यह सब money bill के depression में आएगा, हमारी central government अगर कहीं से borrow कर रही है money, ward bank से, IMF से, ACN development bank से, कहीं से भी किसी देश से उधार ले रही है, यह भी money बिल में आएगा भारत के संचित निधी का consolidated fund of India में contingency fund of India जो आपका है आकास्मिक निधी है और जो भारत के संचित निधी है जो इनके custody के relation में, इनके संग्रक्षण के relation में अगर कोई बिल आता है तो money बिल में आएगा अगर consolidated fund of India या contingency fund of India में money submit किया जा रहा है, इसमें पैसा डाला जा रहा है या पैसा withdraw किया जा रहा है, इससे पैसा निकाला जा रहा है तो भी ये धन विदेयत के परिभासा में आएगा कोई भी पैसा जो charge expenditure कहलाता है, charge expenditure वो expenditure होता है जिसमें संसद में बहस तो हो सकता है, लेगिन संसद इसमें किसी तरह का कोई कटावती प्रस्ताव पारित नहीं कर सकता भारित वय क्या होता है वो वय जिसमें संसद के अंदर बहस हो सकता है लेकिन संसद इस पे किसी तरह का कोई कटाओ की प्रक्ताओं नहीं पारिद कर सकता पारियमेंट के अनले डिस्कस बट कैनाट पास एनी कट मोशन रिगार्डिंग तू इस एक्सपेंडिचर ऐसे खर्चे को हम बोलते हैं एक्सपेंडिचर चार्ज अपॉन दसी अपाई जनरली इसमें भारत के प्रेसिडेंट और इंडिया चेर्मेन डेप्टी चेर्मेन और राज्यसभा, स्पीकर डेप्टी, स्पीकर अफ लोगसभा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, अदर जज़ेज ऑफ सुप्रीम पोर्ट, सी एजी, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, इनके चेर्मेन और इनके मेंबर्स, सी एजी के जो आपके, सी एजी जो हैं, कंपूलर सर्विस के जो खर्चे हैं, अगर किसी बीखळा का कोई उधार लिया है, उस उधार को सुल्फिल करने के लिए, कोई सिंकिंग फंड बना दिया है, ऐसे फंड के लिए भी अगर आप बार करिएगा, तो एक्सपेंडिचर चार्ज माना जाता है, कोई और expenditure जो Parliament by law declare कर दे कि expenditure charge upon the CFI है इसमें election commission का expenditure नहीं आता है AGI का expenditure नहीं आता है तो यह सब बातें आपको ध्यान अखना है इन सबों को हम लोग किसमें रखते हैं इन सबों को हम लोग रखते हैं आपके मनीबिल के अंदर मनीबिल में क्या जाएंगा किसी निजिके संग्रक्षण के संबंध में पैसा जमा करते हैं निकाल रहे हैं तो इंपोजिशन एबॉलीशन एसन एल्टेडेशन ओडेशन और इंडिया रहा है गॉर्में उधार ले रहा है गॉर्मेंट इस तडी आफ दा उंसॉट एटेटेशन और इंडिया और कांटीजेंसी फंड आफ इंडिया पेमेंट अप मनी इंटू और विड्रौ अप मनी इसे पैसा डाला जा रहा है हटाया जा रहा है कुशी भी तरह का कोई भी नियोग किया जा रहा है भारत के संचित निधी से अब आपका यह है कि अगर गौर्ण सुप्रीम कोट इस पे कॉंसिशनल बेंच बनाता है और अगर यह डिक्लियर करता है कि स्पीकर का जो डिसीजन मेकिंग पावर है और मनी बिल इस सब्जेक्ट तो जूरीशल रिवीव तो यह अपने आप में ही एक एत्हासिक नियर्णे होगा फिर हमारे संसर में जो रूलिंग पार्टी है और स्पीकर है इनका जो डिसीजन लेना अपने डिस्क्रिशन पे कि कि इसी भी बिल को आप मनी बिल्ट कर देते हैं उस पे अंकुस लगेगा और गौर्रमेंट के एकाउंटिबिल्टी भी बढ़ेगी राजसभा की भी पावर्स आपकी थोड़ी बहुत देखने को मिलेगा कि इससे आपका ठीक रहेगा तो कि सारे बिल्स को आप ऐसे जिसको आ आप और डिनरी बिल की रूप में पास करना है उसको आप मनीविल की रूप में पास नहीं कर सकते तो आज के लिए इतना ही फिर नेक्स लास में हम दों मिलते हैं और फिर किसी इंपोर्टेंट के टॉप्टिक के साथ मिलेंगे